आज के सेटअप में दीप एक बार पहले बता दूँ मैं कि ग्लोबल संकेत मैंने पॉजिटिव साइड पर रखे हैं, एफआईएस के संकेत न्यूट्रल है, डीआईएस के संकेत नेगेटिव है और वायदा कारोबार के संकेत हैं पॉजिटिव। ये बदलाव है, आज देखिए इस पे ध्यान दीजिएगा, वायदा कारोबार के संकेत पॉजिटिव है, सेंटीमेंट न्यूट्रल और ट्रेंड पॉजिटिव है। इससे पहले कि बाजार का डिस्कशन करें, एक चीज जो हाईलाइट करना जरूरी है, क्या कुछ बदला है। पहले तय ये था कि सोमवार को आप बाजारों में ट्रेडिंग नॉर्मल होते हुए देखेंगे और आज डिजास्टर रिकवरी साइट की टेस्टिंग के लिहाज से आधे दिन की सुबह नौ से साढ़े बारह बजे की Trading Session थी, करेक्ट। क्या बदला है कल देर शाम, और जिस तरह से केंद्र सरकार ने छुट्टी की घोषणा की, कहीं हाफ डे कहीं फुल डे राज्य सरकारें करी, तो उसको देखते हुए एक्सचेंजेस ने भी छुट्टी की घोषणा सोमवार को की। अब इस छुट्टी की घोषणा तो कर दी, इसकी भरपाई करने के लिए एक्सचेंजेस ने ये डिसाइड किया कि बाजार हम शनिवार को खुले रखेंगे और पूरे रखेंगे। तो जो डिजास्टर रिकवरी साइट को टेस्टिंग करने का इनका प्लान था वो एक बार के लिए रोक दिया। आज नॉर्मल जो पूरा साइट है वहीं से पूरे दिन की Trading Session होगी।
होगी।
अब इस पूरे दिन की Trading Session में कुछ कुछ चीजें ऐसी जो आपको ध्यान में रखनी है। पहला, अगर आपने कैश मार्केट के स्टॉक्स कल कोई खरीदे हैं तो आज ना बेचें, बीटीएसटी आप नहीं कर पाएंगे। आज जो कोई शेयर आप खरीदेंगे वो मंगलवार को बीटीएसटी नहीं कर पाएंगे।
यस,
कैश मार्केट के स्टॉक्स में ध्यान रखिएगा, क्योंकि सेटलमेंट्स थोड़े से दो सेटलमेंट्स एक ही दिन में साथ आते दिखेंगे तो आपके सेटलमेंट रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं, तो वो सावधानी रखें। दूसरी सावधानी क्या रखनी है, सोमवार को Bankex और Nifty मिड कैप सेलेक्ट की जो एक्सपायरी होती है, वीकली एक्सपायरी, भले ही यह हफ्ता जो शुरू हुआ है और अगला जो हफ्ता होगा वो मंथली एक्सपायरी का है, लेकिन ये दोनों इंडेक्स वीकली एक्सपायरी वाले, ये मंथली एक्सपायरी वाले हैं नहीं, तो इनकी सोमवार को जो एक्सपायरी होती है वो सोमवार की एक्सपायरी आज हो जाएगी।
आज हो जाएगी,
और ये नियम है कि जब भी एक्सपायरी के दिन छुट्टी आए तो एक दिन पहले।
एक दिन पहले होती है जी,
अब इसमें समस्या एक है, Nifty सेलेक्ट मिड कैप में ये समस्या है कि आज मैदान खुला है, एफ आई ज़्यादातर छुट्टी पर, और एफ आई तो फिर भी चलो कहीं हो सकता है घर से काम कर लें, इधर उधर से कर ले करा ले, लेकिन म्यूचुअल फंड तो पूरी तरह से छुट्टी पर है। म्यूचुअल फंड्स की तरफ से अनाउंसमेंट हो चुका है कि आज उनका पार्टिसिपेशन बिल्कुल भी नहीं है, तो उनकी तरफ मतलब ऑफिस ही बंद है, कामकाज पूरा बंद, ठीक है। सो अगर एफ आई छुट्टी पर भी हो और उन्हें ऑर्डर एग्जीक्यूट करना है, लेकिन अगर ट्रेडर्स, अगर आपके आ, समझो सिस्टम ब्रोकर्स वगैरह खुले हों तो एक बार एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ तो ऑर्डर प्लेस करने के लिए म्यूचुअल फंड तो एकदम आज बिल्कुल ताला लगा कर बैठे हैं।
बैठे
सो एक चीज़ समझ लीजिए कि उनकी तरफ से ना बाइंग होगी ना सेलिंग। शनिवार का दिन है, एफ आई की तरफ से भी सेलिंग बाइंग नहीं के बराबर समझिए, क्योंकि पहले जो प्लान था वो हाफ डे का था, तो उसमें एफ आई बहुत ज़्यादा एक्टिवली आते नहीं है।
जी,
सो आज एक तरह से समझिए आपके लिए मैदान खाली और खुला है,
रिटेल के लिए पूरा आज खेलो इंडिया खेलो।
खेलो इंडिया खेलो। हाँ, अब वो कैसे खेलना है वो आप जाने, तेजी करके खेलना है, मंदी करके खेलना है, ऊपर देना है, नीचे लेना है, what ever what ever, but बड़े इन्वेस्टर्स आज पूरी तरह से गायब है। दूसरी चीज, वॉल्यूम पर असर पड़ेगा, वो डेफिनेटली पड़ेगा, वॉल्यूम्स कम होंगे आज, इसमें कोई डाउट नहीं।
इसका असर वॉल्यूम वॉलेटिलिटी,
और जाहिर सी बात है जिन स्टॉक को बढ़ना है वो ज़्यादा जोर से बढ़ेंगे, जिनको घटना है वो ज़्यादा जल्दी घटेंगे, कम वॉल्यूम में आपका लिक्विडिटी इंपैक्ट आएगा। तीसरी चीज जो डीप इंपॉर्टेंट, पहली मैंने बता दी आपको कि बीटीएससी के तौर पर ध्यान रखना, दूसरी आज आपके लिए बड़े इन्वेस्टर्स नहीं है। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर आपने अपनी पोजीशंस बनाई हुई Bankex में, जो सोमवार को Bankex में आपके लिए Kotak, ICICI, IDFC first bank, ये तीन ऐसे रिजल्ट हैं जो उस पर असर डालते हैं और काफी पोजीशंस ऑप्शंस की ट्रेडर्स ने उस हिसाब से बनाई होगी कि हम इन रिजल्ट्स के हिसाब से देखेंगे। अब वो आपके लिए उल्टा हो गया काम, आपकी एक्सपायरी होगी।
हाँ।
अब कहने के लिए आप कह सकते हैं कि एक्सपायरी आज है साढ़े तीन और साढ़े तीन के पहले पूरी संभावना है कि आईसीआईसीआई और कोटक रिजल्ट दे देंगे।
आ जाए, यूजुअली आ जाते।
तो मेरे ख्याल से सिर्फ आपकी टाइम वैल्यू जाएगी।
हम्म।
अगर आपने ऑप्शन खरीदा तो वो ऑप्शन दो दिन बाद एक्सपायर होता तो उसमें जो प्रीमियम होती टाइम वैल्यू की, लेकिन वॉलेटिलिटी प्रीमियम में ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
नहीं पड़ेगा।
क्यों पड़ेगा? क्योंकि आप अगर सोमवार को एक्सपायरी होनी है, सोमवार की बजाय आज होगी, और अगर दोनों ही रिजल्ट मार्केट आवर्स में आ गए तो क्या फर्क पड़ता है?
आ जाइए। हाँ, तो फिर क्या फर्क पड़ता है? Got it,
आप समझे? अगर मार्केट आवर्स के बाद रिजल्ट आते हैं तब तो आपका ऑप्शन खरीदा बेकार हो गया, है ना।
राइट,
और अगर मार्केट आवर्स और जिसकी संभावना पूरी, आमतौर पर कोटक आईसीआईसीआई दोनों मार्केट आवर्स में रिजल्ट दे देते हैं, तो मेरे ख्याल से इस लिहाज से बहुत ज्यादा चिंता करने की, हल्ला गुल्ला करने की जरूरत नहीं कि अरे भाई हमने तो सोमवार के हिसाब से खरीदा था, एक्सपायरी आज है तो साढ़े तीन के पहले हो रही है ना।
आ जाते हैं। हम्म। हम्म।
हाँ, ये जरूरी है कि दो दिनों के आपकी जो वो टाइम वाइज प्रीमियम जो होती है वो आपकी जाएगी, तो वो ऑप्शन बायर के लिए नुकसान है, ठीक है।
टाइम वैल्यू वो इरोजन हो जाएगा। Correct sir.
दूसरा आपके लिए उसके सामने एक तरह से ये भी सोच सकते हैं कि दोनों के लिए फायदा है, ऑप्शन बायर सेलर के लिए मार्केट आवर्स में कोई एक्शन हो जाए तो gap up gap down opening का डर
मंडे का खत्म हो गया आपका।
खत्म हो गया।
हम्म।
अब ये रहा सवाल nifty मिड कैप का, ये इंटरेस्टिंग है, आज गेम यहां हो सकता है।
हम्म। जी, क्यों?
क्यों हो सकता है? खरीदने वाला कौन? Brokers, portfolio managers, mutual fund को छोड़ के बड़े HNI investors, traders, retail investors. बेचने वाला कौन? न एफआई है न लोकल फंड है।
<laughs> करेक्ट,
सो गेम अगर होना है तो nifty मिड कैप की एक्सपायरी में होना है, वहां पे खींच सकता है।
हाँ, वहां हो सकता है। हम्म,
देखो इसमें ज्यादा बेचने की स्कोप खत्म हो जाती है।
करेक्ट सर
बेचेगा कौन? जिसके पास डिलीवरी वही तो बेच सकता है।
जी।
लेकिन खरीद कर nifty मिड कैप इंडेक्स को खींचना आज आसान काम है।
हाँ,
सो आज हो सकता है mid cap small cap share कुछ अनाप शनाप ही मुंह दिखा दे।
हम्म, ये आज पॉसिबल।
हाँ, सो आम धारणा ये है कि अरे मंडे को तो Bankex की एक्सपायरी तो लोग क्या करेंगे, उन्होंने ये सोचा, अरे क्या करेंगे, क्या दिन में ही हो रही है ना, क्या टेंशन है, ठीक है। और उल्टा स्मॉल कैप, उल्टा मिड कैप इंडेक्स की जो है तो Bankex वाली एक्सपायरी में ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं। स्मॉल कैप वाली एक्सपायरी में आज आपके लिए कुछ गेम हो सकता है। अगर आप शॉर्ट साइड पे तो आप देखिए, लॉन्ग साइड पे तो आपके मजे। अब रहा सवाल तीसरी चीज की, क्या वाकई में एक पूरे Trading Session की जरूरत है आज के? मेरे ख्याल से ओरिजिनली एक्सचेंजेस ने जो प्लान किया था उसी पर रहना चाहिए था।
Yes sir
अगर उन्होंने डिजास्टर रिकवरी साइट को आ, टेस्ट करने के लिहाज से आज प्लान बनाया, उसी पर रहते तो बेहतर था।
जी।
तो क्या होता है कि अब आपको नए नए अलग तरह के एडजस्टमेंट कर, देखिए हमारी टीम तो एकदम चुस्त दुरुस्त मुस्तैद तैयार है, तो हम तो पूरी तरह तैयार है।
हम तो रेडी थे ही। हम्म।
आपने देख लिया, हमने तो सोमवार की प्लानिंग आज ही उतार दी, लुक एंड फील, मूड, माहौल एकदम परफेक्ट है, ऐसा लग रहा है हम तो हम आज का सेशन कर ही नहीं, हम सोमवार का कर रहे हैं।
बिल्कुल। राइट।
ये हमारी टीम का कमाल है, है ना।
बिल्कुल, हम तो तैयार।
पर्दे के पीछे भी, पर्दे, पर्दे पर भी, दोनों तरह से हमारी टीम एकदम जबरदस्त।
बिल्कुल।
और जैसे अनाउंसमेंट आया रात को खट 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 सारे काम हो गए धड़ाधड़। आप देखिए सुबह इतनी बढ़िया तैयारी के साथ हमारी टीम तैयार है।
एब्सोल्युटली।
सो हमें तो ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हम्म। लेकिन अब कुछ लोग ये सोच सकते हैं कि भाई हाफ डे से काम चल जाता था, हम्म। क्यों आधा दिन एक्स्ट्रा अननेसेसरी है ना, उसके अपने लॉजिक है कि भाई क्या एक्सचेंजेस को क्या जरूरत है, आधा दिन का वॉल्यूम चला भी जाता। और स्पेशली जब आप एफ आई और लोकल फंड्स पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं तो क्या ऐसा हासिल कर लेंगे।
एग्जैक्टली।
दूसरी तरफ एक्सचेंजेस के व्यू से भी मैं बताना चाहता हूँ, देखिए ऐसा नहीं लगे कि हम आधा दिन एक्स्ट्रा काम कराने से हमें बड़ा दुख हो रहा है, हमें कोई दुख नहीं हो रहा, काम करने में कभी दुख नहीं होता, ऐसी कोई तकलीफ, लेकिन लॉजिकल होना चाहिए।
आने का हम्म नहीं होता।
और क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि सोमवार को आपको प्राण प्रतिष्ठा का उत्सव मनाने का पूरा मौका मिल रहा है, करेक्ट। अब देखिए अगर समझो आज ही आधा दिन का ट्रेड होता और सोमवार को आपका मार्केट बंद,
हम्म।
ये ज्यादा मुश्किल होता है Bankex और मिड कैप की एक्सपायरी के लिहाज से। हालांकि वो लिक्विड कम है, बहुत ज्यादा वहां होता नहीं है, लेकिन आज बैंकिंग शेयरों के रिजल्ट के लिहाज से Bankex की एक्सपायरी थोड़ी इंपॉर्टेंट है, तो उस लिहाज से अगर उन्होंने एक्सटेंड कर भी दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ा। So for me it's non event. अगर मैं एक्सचेंज होता तो मैं आधा दिन ही करता।
आधा दिन ही करता।
हाँ, कि भाई जो है चलने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आधा दिन का वॉल्यूम भी गया तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता।
जी।
लेकिन अब देखिए एक्सचेंजेस लिस्टेड हैं, लिस्ट होने वाले हैं, कोई भी बिजनेसमैन आधा दिन का बिजनेस छोड़ना नहीं चाहता।
क्यों छोड़ा जाएगा?
<laughs> तो सीधी सी बात है, बिजनेस सबको अच्छा लगता है। आज हम भी तो मार्केट खुला तो प्रोग्रामिंग कर ही रहे हैं, कवरिंग कर ही, कवरेज कर ही रहे हैं, तो वो अपनी अपनी जगह बस ठीक है।
कर ही रहे बिल्कुल।
बट ओवरऑल आप चिंता ना करें, Zee Business की टीम पूरी मुस्तैदी के साथ, पूरे एनालिसिस के साथ, एवरीथिंग रेडी, एब्सोल्युटली।
एवरीथिंग बिल्कुल रोज की तरह। Done sir.